Kerala के malappuram में हथनी मरी पर अपने पीछे कुछ सवाल छोड़ गई। सवाल है कि ऐसा कौन सा पटाखा भारत में बनने लगा है जो दबाव या प्रेशर से फटता है और शक्तिशाली इतना कि हाथी जैसी विशालकाय जानवर का जबड़ा तक फाड़ देता है। नैरेटिव सेट करने वालों ने ऐसा जाल बिछा डाला कि सबको हथनी का बच्चा दिखा, पर अनानास में भरा खतरनाक बम नहीं। पानी में बेचैन होती उसकी जल समाधि तो दिखी, पर इसके पीछे अमानसिक सोच नहीं। दोषी कौन है कोई नहीं जानता। सरकार द्वारा फाइल क्लोज करने के लिए एक दो अधिकारियों को सस्पेंड किया जाएगा और हो सकता है अपराधी को नाबालिग भी दिखाया जाए। इसमें धर्म आधारित राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो सकता है, ताकि किसी का भी ध्यान बम बनाने की गंभीरता की ओर न जा सके। पर गंभीर बात यह है कि अनानास जैसे फल को खोखला कर उसमें बारूद भरना किसी नादान या साधारण सोच वाले व्यक्ति का काम तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। यह काम सिर्फ वही कर सकता है जिसका दिमाग शातिर अपराधी जैसा हो। खैर, हथनी और उसके गर्भ में पल रहा बच्चा तो मर गया, लेकिन बम बनाने वाले का हौसला अन्य वारदातों के लिए बढ़ा तो जरूर ही होगा। बम की ताकत और तकनीक का सफल परीक्षण कर अपराधी भविष्य में कानून व्यवस्था के लिए नई चुनौती बन सकता है। भारत के मानवतावादी सोच रखने वालों के लिए चिंता की बात है कि देश के सबसे ज़्यादा हिंसक जिले में किसी बड़ी साजिशों की प्रयोगशाला तो तैयार नहीं हो रही, जो आने वाले समय में थैलियों में मौत बांटेगी। हमें तथा हमारी सरकार को सावधान, सचेत एवं सतर्कता बरतने की अति आवश्यकता है।